दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Font बॉक्स के बारे में। Font Dialog Box का आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं और जब भी आपको अपने डॉक्यूमेंट के ऊपर किसी भी टाइप की कोई फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी है तो उसके लिए Font Dialog Box आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल वहाँ पर प्ले करता है। सबसे पहले हम इस पैराग्राफ को हटा के एक न्यू पैराग्राफ यहाँ पर इंसर्ट कर लेंगे। जैसे हमने एक पैराग्राफ इंसर्ट कर लिया, इसमें मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ। मोस्ट ऑफ द चीज़ों को करने के लिए Font Dialog Box के अंदर जितनी भी चीज़ें आपको ट्राई करनी है उन चीज़ों के लिए सिलेक्शन कंपलसरी है। मतलब 90% चीज़ों को अप्लाई करने के लिए आपको सिलेक्शन करना पड़ेगा, जिसके ऊपर हमने इससे पहले वीडियो बनाई थी, आप उस वीडियो को जाकर वहाँ पर चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर एक लाइन का सिलेक्शन कर लिया। हर एक चीज़ में आपको एक एक लाइन के ऊपर करके यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। जैसे हमने यहाँ पर पहली लाइन को सिलेक्ट किया, अब यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे। सबसे पहला ऑप्शन हमारा, इसको हम बोलते हैं Font, या फिर आप बोल सकते हैं Font फेस। Font का स्टाइल चेंज करना या फिर टेक्स्ट की राइटिंग चेंज करना, आप एक सिंपल लैंग्वेज में उसको समझने के लिए इस तरह से बोल सकते हैं। तो यहाँ पर आपका बाय डिफ़ॉल्ट जो रहता है वो रहता है कैलिब्री बॉडी, ठीक है। यहाँ पर आप इसको चेंज कर सकते हैं टाइम्स न्यू रोमन के साथ। टाइम्स न्यू रोमन एक जाना माना पॉपुलर Font है जो कई जगहों पर यूज़ किया जाता है। आप इम्पैक्ट का यूज़ कर सकते हैं, अल्जेरियन का यूज़ कर सकते हैं। ये सारे Font के नाम हैं और आपको ऐसे हज़ारों Font इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे और आप एडिशनली डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बारे में मैं फिर किसी वीडियो में आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर एक सामने लाइव प्रीव्यू भी दिखाई दे रहा है वहाँ पर, और चेंज होता हुआ। जैसे आपको जो भी Font रखना है, जैसे मुझे ये रखना है, एंटर क्लिक किया, ये Font यहाँ पे आपका अप्लाई हो चुका है। इसको हम बोलते हैं Font फेस। नेक्स्ट लाइन के ऊपर हम करके देखेंगे Font Size. इसके साथ वाला ऑप्शन जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसको हम बोलते हैं Font Size. यहाँ पर आप Size चेंजेस कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट आपका जो Size रहेगा वो 11 होता है टूल बार के अकॉर्डिंग, जो आपको यहाँ पर अभी दिखाई दे रहा है ड्रॉप डाउन। और मिनिमम जो रहता है इसमें 8 और मैक्सिमम जो आप कर सकते हैं वो 72 Size यहाँ पर कर सकते हैं। तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, चेक करके आप देखिए Size इंक्रीज हो रहा है और जैसे ही आप नीचे जाएंगे Size डिक्रीज होगा, ठीक है। तो जो भी आपको Size रखना है, जैसे मुझे रखना है 20, तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे, आपका Size वहाँ पर सेट हो जाएगा। इसी चीज़ को आप बाय शॉर्टकट कैसे कर सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर ऑल्ट की प्रेस करेंगे आप तो होम टैब पर जाने के लिए आपको दिखाई दे रहा है क्या प्रेस करना है, यहाँ पर एच। जैसे आप एच प्रेस करेंगे तो आपको सभी फीचर्स के जितने भी आपके ऑप्शंस हैं उन सभी ऑप्शंस के लिए क्या-क्या शॉर्टकट आपको प्रेस करने हैं वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए Font Size करना है तो देखिए Font Size के ऊपर क्या लिखा हुआ है, एफ एस, तो आपको एफ प्रेस करना है, फिर आपको एस प्रेस कर देना है। तो आप उस ऑप्शन के अंदर एंटर हो गए। अब आपको एरो की से कंट्रोल कर लेना है जो भी Size आपको यहाँ पर चेक करना है। तो सारे शॉर्टकट कीज मैं आपको यहाँ पर नहीं बताऊंगा, जो इंपॉर्टेंट होंगे उनके बारे में हम बात कर लेंगे। तो इस तरह से आप मेन्यू वाइज ट्राई कर सकते हो शॉर्टकट से।
नेक्स्ट आपका आता है यहाँ पर Bold, italic और underline. Bold करने का जो शॉर्टकट है वो है कंट्रोल प्लस बी, जिससे आप अपने टेक्स्ट को थोड़ा सा डार्क दिखा सकते हैं। नेक्स्ट आपका आता है italic, जिससे आप अपने टेक्स्ट को थोड़ा सा italic फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, तिरछा कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस आई, आप देखेंगे यहाँ पर थोड़ा सा italic लुक आ गया है टेक्स्ट के ऊपर आपके। और लास्ट वाला आपका यहाँ पर ऑप्शन है underline, तो इसमें आप underline डाल सकते हैं, जिसके बारे में हमने पहले भी बात करी थी, कंट्रोल प्लस यू, जिससे आपका सिंगल underline यहाँ पर शो करेगा। और अगर आपको स्टाइलिश चाहिए तो आप यहाँ पर क्लिक करके जैसा भी आपको स्टाइल चाहिए वो स्टाइल आप यहाँ पर ले सकते हैं। नेक्स्ट आपका आता है, इसको हम बोलते हैं स्ट्राइक थ्रू, यानी कि बीच में से टेक्स्ट को कट करके दिखाना। अगर कोई टेक्स्ट रॉन्ग टाइप हो गया है, क्रॉस टाइप हो गया है, ठीक है, वो टेक्स्ट यूजलेस है, तो उस तरीके की चीज़ों के लिए आप यहाँ पर इसको दिखा सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है इसके ऊपर सिलेक्शन करने के बाद, तो आप देखेंगे इस तरह से ये कटा हुआ टेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि बीच में से हमने उसको क्रॉस कर रखा है। हटाने के लिए भी आपको सेम मेथड यूज़ करना होता है इस तरीके से। नेक्स्ट हम चलते हैं यहाँ पर अपने अगले टॉपिक के ऊपर। यहाँ पर आपका आएगा सबस्क्रिप्ट और नेक्स्ट टॉपिक है हमारा सुपरस्क्रिप्ट। दोनों के बारे में मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ पहले। इसको हटा के हमने Size थोड़ा सा बड़ा कर लिया। सबस्क्रिप्ट का यूज़ करते हैं हम यहाँ पर, जैसे कि आपका साइंटिफिक पावर है वहाँ पर आप यूज़ करेंगे। साइंटिफिक पावर का मीन्स है कोई साइंस का फॉर्मूला है, जैसे सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो यहाँ पर आपने सी ओ टू लिख दिया। यहाँ पर मैं Font को भी चेंज कर लेता हूँ। सी ओ टू लिख दिया हमने। देखिए अभी जो लिखा हुआ है सी ओ के सिमिलर में टू लिखा हुआ है, बिल्कुल बराबर में, लेकिन इसको थोड़ा सा नीचे की ओर लिखना है, जैसा कि सबस्क्रिप्ट में आपको दिखाया भी गया, वहाँ पर आप देख सकते हैं। ये देखिए टू थोड़ा सा नीचे की ओर है, तो इसके लिए आपको सिलेक्शन कर लेना है और यहाँ पर जाके आपको क्लिक कर देना है, सबस्क्रिप्ट आपका अप्लाई हो जाएगा इस तरीके से। तो इसको हम बोलते हैं साइंटिफिक पावर के लिए अप्लाई करना सबस्क्रिप्ट। सेकंड नंबर हमारा सुपरस्क्रिप्ट, जिसका यूज़ करते हैं हम मैथमेटिकल पावर के लिए। यहाँ पर आपको मैथमेटिकल पावर, जैसे मान लीजिए आपने ए प्लस बी के होल स्क्वायर लिया, तो अगर आपने बराबर में लिख दिया तो उसका मतलब हो जाता है मल्टीप्लाई, उसका मतलब स्क्वायर नहीं हुआ। स्क्वायर कर लगाने के लिए आपको टू को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको क्लिक करना है सुपरस्क्रिप्ट के ऊपर। तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये आपको शो करेगा, देख लीजिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों यहाँ तक आप लोगों को कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। अगर स्टिल आपका कोई भी डाउट रहता है तो मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ, आप कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स को डाल सकते हैं। जो भी आपके डाउट्स होंगे, जो भी कॉमन डाउट्स होंगे, उन सभी के ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बना के आपको प्रेजेंट कर दूंगा। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा आता है, ऊपर आप देखेंगे तो इंक्रीज Font Size, और यहाँ पर अगला ऑप्शन है आपका डिक्रीज Font Size। अब आप कहेंगे सर हमने अभी Font Size तो पढ़ लिया था, उसमें हमने इंक्रीज और डिक्रीज दोनों कर लिए थे। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, जो उसमें एक लिमिट सेट होती है, जैसे इसके अंदर आपकी 72 की लिमिट सेट है, आप देखेंगे यहाँ से वो लिमिट आपकी क्रॉस हो जाती है। आप 72 से ऊपर भी Size बढ़ा सकते हैं और जो 8 उसका मिनिमम एरिया है उससे नीचे भी आप यहाँ पर कर सकते हैं कन्वर्ट।
तो यहाँ पर इसके लिए आपको करना क्या है, जैसे आपको सिलेक्शन कर लिया Font हाँ पूरा ही सिलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पर आपको पूरे के ऊपर मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते जाएंगे आपका Size दो दो करके यहाँ पर बढ़ता जाएगा। और देखिए 72 से ऊपर भी आप यहाँ पर जा सकते हैं आराम से। देखिए इस तरीके से आप इसका Size जितना भी आप चाहते हैं इंक्रीज़ कर सकते हैं, इसकी लिमिट है, बट इतना आपके लिए काफ़ी है, आप आराम से इतना इसको इंक्रीज़ करवा सकते हैं। सेम ऐसे ही आपको डिक्रीज़ करना है तो आप यहाँ से डिक्रीज़ कर लेंगे। इसका शॉर्टकट भी है, शॉर्टकट मैं आपको बताता हूँ, control plus shift plus greater than से आप Size बढ़ा सकते हैं। Control plus shift plus less than के साथ आप साइन को, मतलब जो आपका Font है उसको आप छोटा कर सकते हैं टेक्स्ट को। यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हमारा आता है यहाँ पर चेंज केस। चेंज केस का मैं आपको बताता हूँ। चेंज केस हमारा केस क्या होता है, जो हमने लिखा है उसी को हम केस बोलते हैं कि हमने कौन से फॉर्मेट में इसको लिखा है, कैपिटल में, स्मॉल में, या पहला कैपिटल या फिर लास्ट कैपिटल, वो आपका केस है। तो यहाँ पर फाइव टाइप के आपके चेंज केसेस आपको वर्ड प्रोवाइड करता है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, सबसे पहला जो केस है वो आपका होता है सेंटेंस केस। इसके ऊपर क्लिक करने पे आपको कोई भी फ़र्क दिखाई नहीं देगा। यह आपका केस होता है जिसमें आपका पहला लेटर, पहले वर्ड का पहला कैरेक्टर आपका कैपिटल आएगा और जहाँ पे आपका फुल स्टॉप लगा होगा उसके बाद से फिर अगेन पहले वर्ड का फर्स्ट कैरेक्टर आपका कैपिटल आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो का वी कैपिटल, फिर फुल स्टॉप के बाद जब when start हुआ है तो वेन का डब्ल्यू आपको यहाँ पर कैपिटल दिखाई देगा। इसको हम बोलते हैं सेंटेंस केस। सेकंड नंबर पे आप देखेंगे लोअर केस, तो इसमें सारे ही अल्फ़ाबेट, चाहे आपका पहला हो या आखिरी हो या बीच का हो, वो सारे ही आपके अल्फ़ाबेट इसमें स्मॉल लेटर में आपको शो करेंगे। तो आप क्लिक करके देखिए सारे ही आपके यहाँ पर स्मॉल लेटर में आपको दिखाई दे रहे होंगे। थर्ड नंबर पे आपका आता है अपर केस। सारे ही लेटर जितना भी आपका सिलेक्शन कर रखा है आपने, सब कुछ आपका कैपिटल में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आप। इसके बाद फोर्थ नंबर पे आपका केस आता है कैपिटलाइज ईच वर्ड। हर वर्ड का पहला लेटर, पहला कैरेक्टर जो होगा वो आपका कैपिटल लेटर में आपको शो करेगा। आप देख भी सकते हैं यहाँ पर, और जिसमें एक सिंगल कैरेक्टर ही है वो तो कैपिटल रहेगा ही। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको शो कर रहा है। और लास्ट वाला जो ऑप्शन है ये होता है आपका टोगल केस। इसमें आपका पहला स्मॉल, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं लिखा हुआ है टी स्मॉल है, बाकी कैपिटल, फिर केस में सी स्मॉल और बाकी के कैपिटल शो कर रहे हैं। तो इस तरीके से आएगा। और इसमें आपको सभी के ऊपर रेड लाइन शो करेगी क्योंकि ये एक तरह से मिस्टेक है आपका, ठीक है, यहाँ पर, क्योंकि इस फॉर्मेट में लिखना सही नहीं है, वैसे भी कहीं पर भी ये फॉर्मेट यूज़ नहीं होता है। तो डिफ़ॉल्ट में हम जो यूज़ करते हैं ज़्यादातर वो सेंटेंस केस, लोअर केस और कुछ मैटर में आप अपर केस यूज़ करते हैं जहाँ पर आपको कुछ वर्ड्स को हाईलाइट करना होता है। जैसे आप सीवी बना रहे हैं तो अपना बायोडेटा जो है वो आप कैपिटल में लिखेंगे, अपना नाम वहाँ पर आप कैपिटल में लिखेंगे, या फिर कोई इवेंट है या कोई डेट है, प्लेस है, तो कुछ चीज़ें हमें हाईलाइट करनी है तो वहाँ पर आप अपर केस वगैरह यूज़ कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर वापस से सेंटेंस केस में कन्वर्ट कर लेंगे।
इसके बाद नीचे के जो ऑप्शन बच जाते हैं, यहाँ पर आपका आता है ये टेक्स्ट इफेक्ट एंड टाइपोग्राफी। यहाँ पर आप सिलेक्शन करेंगे तो टेक्स्ट के ऊपर आप इफेक्ट दे सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पर एक इफेक्ट दिया है, ये देखिए, जो भी इफेक्ट आपको देने वो इफेक्ट आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ये इफेक्ट मैंने यहाँ पर दे दिया, आ, मैं आपको थोड़ा सा किसी एक टेक्स्ट के ऊपर दे के आपको थोड़ा सा उसको लार्ज करके दिखाता हूँ, जिससे आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। अभी आप देख सकते हैं ये हमने इफेक्ट दिया हुआ है और इसके ऊपर ही हम ट्राई कर लेते हैं बाकी। जैसे हमने ये वाला इफेक्ट दिया इसके ऊपर, अब इसके अंदर आपको इसकी शैडो करनी है या फिर आउटलाइन करनी है तो वो चीज़ें भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, जैसे भी आपको ठीक लगे। जैसे हमने शैडो किया है तो आप नीचे देखेंगे इसकी शैडो आ रही है यहाँ पर। इसी के अंदर जाके आप और भी चीज़ें ट्राई कर सकते हैं, रिफ्लेक्शन हो गया, ग्लो हो गया, नंबर स्टाइल हो गया आपका। तो ये सारी चीज़ें आप ट्राई कर सकते हैं। सारी चीज़ें बहुत ही सिंपल हैं और आसानी से आप ट्राई कर पाएंगे इसको। अपने नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर चलते हैं। यहाँ पर अगला हमारा आता है टेक्स्ट हाईलाइट Color. तो इन सबको हटाने के बाद वापस से हमने एक पैराग्राफ ले लिया और इसके अंदर हम चलेंगे यहाँ पर टेक्स्ट हाईलाइट Color. तो हाईलाइट करने के लिए आपको सिलेक्शन कंपलसरी, जितना एरिया आप सिलेक्ट करेंगे, जैसे हमने प्रोवाइड से लेके वीडियो तक का एरिया सेलेक्ट कर रखा है, तो इतने एरिया को आप किसी भी Color से, जो भी Color यहाँ पर आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं, आप हाईलाइट कर सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। और इसमें एक ऑप्शन दिया हुआ है हाई कंट्रास्ट ओनली, तो इस पर क्लिक कर सकते हैं आप। तो आपको इस तरीके के देखिए Color पैटर्न आपको यहाँ पर शो करेंगे। तो अभी हम येलो शो करना चाहते हैं, येलो से आप कर सकते हैं। और अगर आपको सिलेक्शन को हटाना है, वापस से पहले जैसा करना है, या तो आप कंट्रोल जेड प्रेस कर लीजिए, या फिर आपको उतना ही एरिया सेलेक्ट करके हाईलाइट वाले ऑप्शन पे जाके यहाँ पर आपको नो Color पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ये आपका नो Color में कन्वर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है हमारा Font Color. यहाँ से आप Font Color यानी कि टेक्स्ट का Color चेंज कर सकते हैं, जो आपका लिखा हुआ है, हमने सिलेक्शन कर लिया पूरे का। और यहाँ पर जो भी Color आपको अप्लाई करना है, जैसे ऑरेंज करना है, रेड करना है, जो भी आप देखेंगे Color कर रहे हैं हम, यहाँ पर राइटिंग का Color चेंज हो रहा है आपका, ठीक है। जितना भी एरिया आप सेलेक्ट करेंगे उतने ही एरिया का यहाँ पर चेंजेस होंगे। अब लास्ट में एक ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है क्लियर फॉर्मेटिंग, यानी कि क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग। जो भी हमने अभी चेंजेस किए हैं अपने उसके अंदर, जैसे हमने Color चेंज किया है, हमने Size को इंक्रीज़ किया है, मैं दोबारा से एक बार कर देता हूँ फिर आपको बताता हूँ। हमने Color चेंज किया, इसका हमने Size को इंक्रीज़ कर दिया, इसको हमने Bold भी करा, italic, underline, और भी कुछ अगर आपको करना है जैसे अपर केस में कन्वर्ट, तो वो हमने कर दिया। तो हमने काफ़ी सारी फॉर्मेटिंग अप्लाई कर दी है इसके ऊपर। अब उन सभी फॉर्मेटिंग को हमें क्लियर करके अपने डॉक्यूमेंट को डिफ़ॉल्ट में देखना है, जो डिफ़ॉल्ट हमारा पहले आ रहा था वैसा हमें कैसा दिखेगा।
तो आपको सिलेक्शन कर लेना है और यहाँ पर क्लिक करना है आपको क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका डॉक्यूमेंट डिफ़ॉल्ट, यानी कि जो Size पहले डिफ़ॉल्ट में था, जैसा पहले था स्टार्टिंग में जब आपने लिया था इसको, वैसे ही आ जाएगा। इसमें चेंज केसेस वाला कन्वर्ट नहीं होगा आपका, ठीक है। अगर आपने केस चेंज किया है तो केस आपके वही रहेंगे। फॉर्मेटिंग का मतलब है जो कलर्स आपने अप्लाई किए थे, Size चेंज किया था, Bold, italic, underline, वो सारी चीज़ें आपकी इसमें हट जाएंगी और आपका डिफ़ॉल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा।